नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं भाई आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और सभी को मेरी वॉइस भी एकदम क्लियर आ रही होगी, किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी, सभी ठीक हैं, शानदार, मजा आ जाता है पढ़ने में, मजा तो आएगा ही यार। ये बात बताओ, आप एक ऐसे व्यक्ति से पढ़ रहे हैं जो ये कर लो, ये ऐसे है, वो ऐसे है, और एक ऐसे व्यक्ति से पढ़ रहे हो जो पूरा का पूरा एनर्जी में रहता है चौबीस घंटे सुबह शाम तक। आपको पूरी एनर्जी पॉजिटिव ट्रांसफर होगी कि नहीं? आप सारी चीज़ें अच्छी कैच करोगे कि नहीं करोगे? तो सारी ही चीज़ें एनर्जी का खेल है, जिस तरह के माहौल में आप रहोगे वैसे बन जाओगे। अगर अच्छे माहौल में तो अच्छे बन जाओगे और थोड़े से बुरे माहौल में रहोगे तो बुरे बन जाओगे। कोई भी जाहिर सी बात है, सीधी सी बात है, ये तो एक वो है कि सुबह से शाम तक अगर आप मान लो सत्संगियों में रहते हो जो कि भगवान की पूजा अर्चना करते हैं, तो आप ऑटोमेटिकली स्पिरिचुअल हो जाओगे। ऐसे व्यक्तियों में रहते हो जिनको जिम करना पसंद है तो आप ऑटोमेटिकली जिम लवर हो जाओगे। ये सारी चीज़ है। एनर्जी तो अपने आप आती है भैया जिसके साथ में रहते हो, तो आप यहाँ से एनर्जी लेके जाते हो, उसके बाद में उसको यूज़ करते हो। तो एनर्जी से ही पहला क्वेश्चन भैया, पहला सबसे पहला, ad hoc committee was appointed in. आज तक रिकॉर्डिंग देखी, आज पहली बार लाइव राहुल। <laughs> बहुत बढ़िया भाई, लाइव भी देखना चाहिए, लाइव में जो मजा है वो रिकॉर्डिंग में नहीं है। आज आप देखना। <clears throat> पहला प्रश्न, हाँ भाई, एड हॉक कमेटी, तो जिसने ऑप्शन नंबर ए दिया है 1958, उसी के साथ साथ आपको एक और डेट याद रखनी है, उन्नीस सौ सत्तावन। उन्नीस सौ सत्तावन में क्या बना था भैया? सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को बना था LCPE, Lakshmibai college of physical education. आज इसका नाम Lakshmibai national institute of physical education है। कहाँ पे है ये? ग्वालियर में, ठीक है, तो ग्वालियर में है। और साथ ही साथ में एक चीज और याद रखनी है, इसी के साथ साथ में इसके पहले प्रिंसिपल कौन थे? पीएम जोसेफ। तो ये भी बात आपको याद रखनी है। तो ये क्वेश्चन चारों के चारों पूछ लिए जाते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, that is blind pass is related to which of the following event. Blind pass इनमें से किससे संबंधित है?
ब्लाइंड पास इनमें से किससे संबंधित है? आज जल्दी जल्दी क्लास को खत्म करने की कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे कि ज़्यादा जल्दी खत्म हो जाए। आज पेड क्लास में माल मिलने वाला है तगड़े वाला, तो आज भी डबल वैलिडिटी है, जिसने नहीं लिया है बैच परचेज कर लेना भैया। वाई पाँच सौ नब्बे लगा के कल कम से भी कम नहीं तो पंद्रह लोगों ने महापैक लिए थे कल, पंद्रह लोगों ने कल महापैक लिए थे, ज़्यादा नहीं लिए होंगे। चलो, तो जिसने राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए दिया है रिले रेस। अब रिले रेस होती किसी में भी, एथलेटिक्स का इवेंट है, इसमें आप देखेंगे यहाँ पर एथलेटिक्स में अप स्विंग और डाउन स्विंग किस में होता है, ये भी एथलेटिक्स में। बात क्लियर है। अगला प्रश्न आपके सामने है कि word personality come from the persona. एक क्वेश्चन बन गया है, ऐसे ही आपको दो तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जहां पर दो तीन क्वेश्चन है कि जो पर्सनैलिटी शब्द है वो कौन से शब्द से आया है, तो पर्सोना से आया है। कहां से आया है? पर्सोना से आया है। एक क्वेश्चन ये बन जाता है आपका, क्वेश्चन आता है एग्जाम में। तो आप आगे आपसे पूछ रहा है दैट इज ओरिजिनली इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है? माइंड यानी कि बुद्धि, सोल और आइडेंटिटी। मोनिका मैं भी ले लूँ क्या पूछ रहे हो? मोनिका से क्या पूछ रहे हो? मोनिका ने तो एक साल पहले लेके बैठी है, मोनिका तो पढ़ती रहती है। <laughs> ठीक है, ये जितने तुम सोच रहे हो इन्होंने महापैक नहीं ले रखे होंगे, पेड क्लास वाले हैं सारे स्टूडेंट जितने लाइव आते हैं यहाँ पे, कहीं सोच रहे हो। तो जिसने भी राइट आंसर दिया है आपका थ्योरेटिकल मास्क, या फिर यूं कह लीजिए मास्क या मुखौटा, ठीक है, मुखौटा, ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में। हर व्यक्ति का ना अपना एक अलग ही मुखौटा है ओढ़ रखा है जो उसने। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। ये बताना है कि विथ आपको हैंडबॉल कोर्ट की विथ बतानी है कितनी रहती है।
भैया वन ईयर का मिल जाएगा क्या? क्यों नहीं मिल जाएगा? वन ईयर का मिल जाएगा, दो साल का डबल वैलिडिटी का मिलेगा। अरे एक साल की में दो साल का मिल रहा है, फायदा लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए? लेना चाहिए डेफिनेटली। तो ऑप्शन नंबर ए जिसने भी दिया है बीस मीटर, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ पर ये देखो, ये रहता है चालीस मीटर लंबाई, चौड़ाई कितनी रहती है भैया? बीस मीटर। एक क्वेश्चन ये बन जाता है। एक क्वेश्चन ये पूछ लेते हैं आपसे कि गोल पोस्ट है, इसकी हाइट कितनी रहती है? तो हाइट रहती है दो मीटर। और पूछ लेंगे अगर गोल पोस्ट की लंबाई कितनी रहती है, तो लंबाई रहेगी वो रहेगी तीन मीटर, तीन बाय दो, तीन बाय दो, ये याद रखनी है आपको, ठीक है। अगला प्रश्न that is outer most layer of heart, हृदय की सबसे बाहरी परत क्या कहलाती है? क्वेश्चन बहुत आसान सा है लेकिन आएगा एग्जाम में। MPTET का मेंस एग्जाम कब स्टार्ट हो रहा है? मंडे से। मंडे वाई पाँच सौ नब्बे कोड लगाओ, ये कुछ दिन ही बताऊंगा मैं, कोड लगाओ और ये ले लो, जैसे ही ये खत्म हो जाएगा बच्चे परचेज कर लेंगे सारी चीज़ें, उसके बाद में अपनी क्लासेस स्टार्ट होगी। जब तक क्लास स्टार्ट नहीं होती तब तक तुम्हारा भाई एडवर्टाइजमेंट करेगा। क्लास स्टार्ट हो जाएंगी उसके बाद तुम सुनोगे भी नहीं, फिर हम बता देते हैं कि हर क्लास में बताते हैं। Option number C, outer most layer epicardium, सबसे बाहरी लेयर, ठीक है, सबसे अंदर की लेयर, सबसे अंदर की लेयर दैट इज एंडोकार्डियम, और सबसे मध्य की layer that is myocardium. Myocardium को ही बोलते हैं हार्ट की मसल, हार्ट की मसल। बात क्लियर है सभी को? ये प्रश्न पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, याद रखना। तो ये आपकी सबसे अंदर की लेयर है, जहां एंडो दिखे इसका मतलब है अंदर है, एंडो का मतलब ही अंदर होता है, ठीक है। तो एंडो और मायो देखो कितनी थिकेस्ट, सबसे थिकेस्ट मसल पूछ ले तब भी मायोकार्डियम, हार्ट की मसल पूछ ले तब भी मायोकार्डियम, ये बात ध्यान रखनी चाहिए। अगला है that is moving a bone backward, यानी कि आपकी हड्डी पीछे की तरफ मूव कर रही है लेकिन विदाउट चेंजिंग एन एंगल, कोई एंगल चेंज नहीं हो रहा है। जैसे कि ये हड्डी है, मान लो मैंने ये मूव करी लेकिन यहाँ तो एंगल चेंज हो रहा है, ऐसे नहीं। मैं अगर शोल्डर को पीछे लेके जाता हूँ इस तरीके से, आगे लेके आ रहा हूँ इस तरीके से बताना। सर पेड क्लास में थ्योरी क्लास होगी या फिर एमसीक्यू? अरे पेड क्लास में थ्योरी होगी, एमसीक्यू क्यों होंगे? एमसीक्यू तो वहां पे खाली ऐसे करवाते हैं।
एमसीक्यू कैसे करवाते हैं वहां पे? एमसीक्यू तो लास्ट में करवाते हैं, जैसे थ्योरी पढ़ा दी फिर एमसीक्यू, थ्योरी पढ़ा दी फिर एमसीक्यू, इस तरीके से होती है। वहाँ कंप्लीट थ्योरी चलती है। तो ऑप्शन नंबर बी जिसने दिया है रिट्रैक्शन, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो रिट्रैक्ट करना यानी कि पीछे की तरफ लेके जाना, प्रोट्रैक्ट करना यानी आगे की तरफ लेके जाना। तो प्रोट्रैक्शन और रिट्रैक्शन याद रखना, ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, आ जाता है कई बार, ठीक है। ये देखो प्रोट्रैक्शन मतलब कि आगे की तरफ जबाड़ी, ये आपका फेस में भी हो जाता है और शोल्डर में भी हो जाता है। रिट्रैक्शन आपका पीछे की तरफ, ठीक है। उसी तरीके से एक और मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, इनवर्शन। इन मतलब अंदर की तरफ, तो इसमें आप देखो तलवा जो आपका क्या बोलते हैं, तलेवा, इसी को क्या बोलते हैं, सोल बोलते हैं। अब ये जो सोल है, तलवा है, ठीक है, फुट है, ये अंदर की साइड रहेगा उसको बोलेंगे इन्वर्सन, और ये बाहर की साइड जाएगा तो उसको बोलेंगे इवर्सन, ठीक है। इन्वर्सन और इवर्सन क्लियर है? <coughs> Sorry. First person to give explanation about the pulse rate, ये बताओ। अर्पिता हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी, बिल्कुल बिल्कुल। महापैक में ये रीजनिंग वगैरह सब आ जाते हैं भाई। Paper one Hindi, English, math, science, GK, जितने भी टीचर आपको अड्डा में पढ़ा रहे हैं सभी की क्लासेस पेड क्लासेस मिल सकती है। आप जो मर्जी क्लास में जाके घुस सकते हैं, इंक्लूडिंग मी, दो साल तक। बस कोड का याद रखना। तो जिसने भी बी दिया है Galen, Galen is the correct answer. अब यहाँ पर ये चीज देखो कि पल्स है क्या, एक्चुअली में pulse rate reflects number of times, कितनी बार हार्ट बीट किया है, that is pulse rate. Card और स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है, स्ट्रोक देखो क्रिकेट में क्या करते हैं भैया, एक बॉल पे एक छक्का मार दिया, यानी कि एक स्ट्रोक, तो एक बार में amount of blood pumped out from the left ventricle each beat, यानी कि एक बार में कितना ब्लड निकला। तो अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, कार्डियक आउटपुट आ जाएगा, कार्डियक आउटपुट।
सर समझ में नहीं आया क्या है? अरे आपका जो हृदय है वो बहत्तर बार धड़कता है कि नहीं? धक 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 बचपन से पढ़ते आए होगे, एक मिनट में बहत्तर बार। और एक बार में कितना ब्लड निकालता है? एक बार में निकालता है लगभग सत्तर एम एल। तो सत्तर को बहत्तर से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पर मान लो कि हम सत्तर ही मान लेते हैं, तो सात और सात four nine double zero litre इतना एम एल, ठीक है, एम एल। तो इसको लीटर में बदलेंगे तो लगभग पाँच लीटर आपको देखने को मिलेगा, पाँच लीटर आपका कार्डियक आउटपुट। तो डेफिनेशन क्या होगी? एक मिनट में कितनी बार हृदय लबडब कर रहा है, धक धक कर रहा है, वो पल्स रेट या हार्ट रेट होती है। और एक बार में कितना ब्लड आपका हृदय निकाल रहा है एक पंप में, वो आपका स्ट्रोक वॉल्यूम हो रहा है। एक मिनट में, एक मिनट में आपका हृदय कितना ब्लड निकाल रहा है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो कि एक तो कितनी बार कितनी ज़्यादा एक मिनट ये है, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपके पास में आ जाएगा। तो stroke volume, stroke volume into heart rate, ये फॉर्मूला किसका है? कार्डियक आउटपुट का। क्लियर भाई? क्वेश्चन आता है कई बार, क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है formula for calculating degree of freedom. Degree of freedom आपको पेड क्लास लाइव भी मिलती है और रिकॉर्डिंग अगर देखना चाहो तो रिकॉर्डिंग भी देख सकते हो। चलो, जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है एन माइनस वन बिल्कुल करेक्ट है। आगे चलते हैं। What kind of leaders make all the decision themselves? वो कौन से लीडर्स होते हैं या फिर वो किस प्रकार के लीडर होते हैं या लीडर की वो कौन सी क्वालिटी होती है जो ये कहती है खुद मैं सारे डिसीजन खुद ही लूंगा। भाइयों बहनों चलो, what is the degree of freedom ये बताएंगे आपको स्टैटिस्टिक्स की क्लास में। अभी फिलहाल इसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिए जो आपको बताया जा रहा है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसको समझाने के लिए पूरा का पूरा आधा घंटा निकालना पड़ता है, जब जाके चीज़ें समझाई जाती हैं, ऐसे ही नहीं है। पेड़ वालों से पूछ लेना तुम, तसल्ली देनी पड़ती है सब चीज़ को।
तो ऑप्शन नंबर सी ऑटोक्रेटिक जिसने भी दिया है बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, ऑटोक्रेटिक। ठीक है, तो ये आपके ऑटोक्रेटिक होते हैं जो खुद से ही सारे फैसले लेते हैं, और लेजे फेरे कहते हैं कि तुम जो तुमको अच्छा लग रहा है वो करो, और डेमोक्रेटिक कहते हैं कि भैया आप देख लेना जो बेस्ट आपको लग रहा है उस हिसाब से, या फिर जो उनको लगता है बेस्ट उसके हिसाब से थोड़ा सा देते हैं। इसमें जो भी फिट होता है इसमें तो सबसे बेस्ट माना जाता है लेजे फेरे को। Next one is which of the following have not nucleus, या न्यूक्लियस जिसके अंदर नहीं है ये बताना है। मोहम्मद आरिफ, अगर पता लग गया उनको कि तुमने कमेंट करा है, सही बता रहा हूं, यूट्यूब से ब्लॉक करवा देंगे तुम्हें। चलो देखो, आरबीसी के अंदर कोई न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है, प्लेटलेट्स के अंदर भी सेम कोई न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। न्यूक्लियस होता है आपका डब्ल्यूबीसी में, इसीलिए तो दैट इज वाई कैंसर होता है डब्ल्यूबीसी में। ब्लड कैंसर होता ही ना अगर डब्ल्यूबीसी के अंदर आपका न्यूक्लियस ना होता तो। इसके अंदर न्यूक्लियस होता है, इसीलिए सेल डिवीजन इसमें धड़ाधड़ होता है, और इसके अंदर ज़्यादा नहीं होता है, इसीलिए आपके रेड ब्लड सेल्स में, प्लेटलेट्स में कैंसर नहीं हो सकता है, ब्रेन में भी कैंसर नहीं होता है। सर फिर वो हो कैसे जाता है? कुछ अलग स्पेशल सेल्स होते हैं एक परसेंट, उनके अंदर वो चीज़ देखने को मिलती है। ठीक है, तो ये आपको इनका केमिकल नेम, साइंटिफिक नेम भी पता होना चाहिए कि रेड ब्लड सेल्स का आपका क्या है, एरिथ्रोसाइट्स है, वाइट ब्लड सेल्स का आपका ल्यूकोसाइट्स है, और येलो ब्लड सेल्स का आपका प्लेटलेट्स है। ये आपको तीनों के नाम पता होना चाहिए। अगला प्रश्न है that is length of ribbon in rhythmic gymnastics. थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा इन द सेंस गहरा क्वेश्चन। यस, physical education जिंदाबाद। बताइए, तो जिसने ए दिया है भैया सिक्स मीटर, बिल्कुल करेक्ट। तो ये पूछ रहे थे आपसे कितने मीटर के रहते हैं। अगला प्रश्न है that is which of the following is a sitting start. इनमें से कौन सा सिटिंग स्टार्ट है?
सर आज मैंने रीजनिंग की क्लास में वाई पाँच सौ नब्बे का प्रमोशन कर दिया। मान जाओ, मान जाओ यार, तुम अपने दोस्तों को ही बता दो, वही बहुत है। बाकी टीचर आके मुझसे कहेंगे तुम हमारा, तुम अपना प्रमोशन करवा रहे हो हमारी क्लास में। मैं क्या यार, हम तो नहीं करवा रहे। तो bunch start, medium start, elongated start, तीनों को याद रखें तो तीनों ही सिटिंग स्टार्ट का पार्ट है। एक्चुअली में दो टाइप के आपके मेजरली स्टार्ट होते हैं, एक तो होता है स्टैंडिंग स्टार्ट और दूसरा होता है आपका सिटिंग स्टार्ट। तो सिटिंग स्टार्ट को ही हम क्या बोलते हैं, मेनली क्राउच स्टार्ट बोलते हैं। तो ये स्प्रिंटिंग इवेंट में होते हैं। देखिए बंच स्टार्ट, बुलेट स्टार्ट एक ही बात है। एक क्वेश्चन ये आता है मीडियम स्टार्ट और एलोंगेटेड स्टार्ट, इस बार यूपी टीजीटी में आया था ये, ठीक है। तो ये बात याद रखना, ये तीनों के तीनों किसके, क्राउच स्टार्ट के या स्प्रिंट स्टार्ट के भाग हैं। बाकी आपका मिडल डिस्टेंस और लॉन्ग स्टैंड में आपका, लॉन्ग डिस्टेंस में आपका yes exactly standing start use होता है। अगला प्रश्न है that is which asana is also called crocodile pose. इनमें से क्रोकोडाइल पोज किसे कहा जाता है? क्रोकोडाइल को अगर हिंदी में पता होगा तो अपने आप ही बता देंगे, हिंदी में पता होगा तो बता देंगे अपने आप ही। बाकी छह बजे आप जरूर जुड़ना पेड क्लास वालों सभी। कल सिर्फ और सिर्फ कितने बच्चे थे? अस्सी बच्चे थे, अस्सी इक्यासी बच्चे थे। आज सारे लाइव जुड़ने की कोशिश करना, तभी मजा आएगा देखना कितना जोश से आज पढ़ाई करेंगे, फिर बहुत शानदार गजब की शुरुआत करेंगे आज फिर से। है तो वैसे कि वो खात्मे पे बैच, लेकिन आप लोगों ने महापैक ले रखा है। मैं, मुझे भी नहीं पता था बहुत सारी चीज़ें, मैं भी थोड़ा सा सीखता जा रहा हूँ आपके कि आपको बैच में दिक्कत कहाँ, परेशानी कहाँ आती है, कैसे आप इधर उधर देख नहीं पाते हैं क्लासेस, और कैसे आपको दूसरे बैच में बहुत सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं। मकर आसन जिसने दिया है, मकर आसन एक्चुअली में कौन सा पोज है भैया? प्रोन लाइन पोज है, ठीक है। और ये आपका सीधा का सीधा कौन सा है? सिद्धासन। तो सिद्धासन पे ध्यान दो। अगला है which of the following sports is a part of every summer Olympic till now. इनमें से कौन सा है जो हर समय ओलंपिक्स का पार्ट रहा हो? eighteen, from 1896 to till. हाँ भाई, डेढ़ गुना में अच्छी आती है आवाज़ की स्पीड। कनेक्ट की क्लास भी कराया, अच्छा करेक्ट की क्लास भी, कौन सा करेक्ट की क्लास भाई? तो जिसने भी डी दिया है, साइकिलिंग, स्विमिंग, फेंसिंग, ये तीनों के तीनों ही थे आपके ओलंपिक्स का भाग। First time. Discover learning theory किसने दी थी भाई? डिस्कवर लर्निंग थ्योरी किसने दी थी? स्विमिंग तो 1900 में आया था। ऑप्शन के हिसाब से जाएंगे भाई। बर्नर जिसने दिया है भैया, ब्रूनर, बर्नर सुन लिया क्या? कोई ना, ब्रूनर, ठीक है। तो ये डिस्कवरी लर्निंग थ्योरी थी, इसमें बच्चा किस तरीके से सीखता है इसके बारे में बताया गया है। How many field events are there in decathlon? Decathlon में कितने फील्ड इवेंट देखने को मिलते हैं? कितने फील्ड इवेंट देखने को मिलते हैं डेकाथलॉन में? कितने फील्ड इवेंट? तो टोटल डेकाथलॉन में 10 इवेंट देखने को मिलेंगे, जिनमें से 4 ट्रैक और 6 फील्ड इवेंट, 6 फील्ड इवेंट देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर सी 6 फील्ड इवेंट देखने को मिलेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न that is cleansing whole digestive tract. इनमें से कौन सी क्रिया है जो कि आपके डाइजेस्टिव ट्रैक को क्लीन करने का काम करती है? कावड़ लेने नहीं गए क्या? श्रद्धा यहीं से बहुत है। ये 222 भोले के भक्त पढ़ रहे हैं, शाम तक होते होते 2200 हो जाते हैं। ये सेवा मिल रही है, कम है क्या ये? यहीं से भैया ऊपर वाले से कह देते हैं हम तो यहीं से ठीक हैं, हमारी नहीं है यार इतनी ज़्यादा क्षमता हमारे अंदर नहीं है। हम तो बी जिसने धोती दिया है, यहां पर देखो, नेति, धोती, बस्ती, नौली, कपालभाति एंड त्राटक, ये छह के छह क्या है? सिक्स क्लींजिंग प्रोसेस है जो कि योगा में आपको बताए जाते हैं। और आठ क्या होते हैं भैया? लिम्स ऑफ आसन, योगा आसन नहीं, एट लिम्स ऑफ योगा। आसन एक लिम्ब है अष्टांग योग का। तो अष्टांग योग में क्या आते हैं? यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। ये आपके एट लिम्स ऑफ योगा है जो कि महर्षि पतंजलि ने दिए थे। अगला प्रश्न है that is what is the used to measure heart rate of a person. हाँ भाई, डेकाथलॉन पेंटाथलॉन कोई याद नहीं होता है, ट्रिक बना दो, ट्रिक बता रखी है, अगर आपने देखी नहीं है वो क्लासेस देखो फिर इसका मतलब। हाँ भाई क्लासेस देखो, क्लासेस देखनी चाहिए। जिसने बी दिया है भैया स्टेथोस्कोप, बिल्कुल करेक्ट है। स्टेथोस्कोप के अलावा आपको एक और चीज देखने को मिलेगी, स्पिग्मोमैनोमीटर। तो स्पिग्मोमैनोमीटर आपका किसके लिए यूज होता है? ब्लड प्रेशर के लिए। तो ये आपका स्टेथोस्कोप है, आला बोल देते हैं हिंदी में, आला रे आला, धक धक हो रे है। वो धक धक नहीं होता एक्चुअली में, लब डब होती है हार्ट के साउंड, लब डब। ठीक है भाई। और ये आपका क्या है? गोनियोमीटर है। क्या नाप देता है भैया? फ्लेक्सिबिलिटी। मेरे अक्षरों की फ्लेक्सिबिलिटी पे मत जाना, ये बहुत ट्रेनिंग करते हैं इसलिए ऐसी हो गई है। Sultan Azlan Shah hockey cup, question दो हो गए हैं। एक क्वेश्चन तो यही हो गया है कि हॉकी से संबंधित है कि नहीं है, तो है, पूछा जाता है सुल्तान अजलन शाह कप किससे संबंधित है? हॉकी से। टूर्नामेंट लेकिन करवाया कहाँ जाता है? India, Pakistan, Malaysia, China. <laughs> ये बताओ।
अब आप इस चीज़ को थोड़ा सा देखो और समझो। देखिए सबकी अपनी अपनी श्रद्धा है। एक भाई को मैंने देखा समथिंग एक सौ तिरसठ किलो के वो पानी भर के और वो लेके आ रहा था कावड़ वहाँ से। तो सबकी इतनी श्रद्धा है, हमसे तो तिरसठ किलो ना चले भाई, हमारे तो बस की ना है यार। हम तो पहले यहीं से बोले से हाथ जोड़ देते हैं, यहीं से पहले से ही। अरे अमित ठाकुर, तुम्हें कितनी बार बता दिया भैया जी, ठाकुर जी हम कह रहे हैं पहले ही एमसीक्यू यहाँ करवा रहा हूँ मैं, यहाँ पे भी थ्योरी ही करवाता हूँ वैसे, वो तो करवा रहा हूँ, सीरीज चल रही है इसलिए। थ्योरी होती है क्लास में यार, पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जाता है पेड क्लास में, ना कराए तो बोल देना। तो मलेशिया जिसने दिया है, कितनों ने दिया मलेशिया यार, गलत करवा रहे हो तुम लोग। तो मलेशिया जिसने दिया बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है सरकमफ्रेंस बताना बास्केटबॉल का, याद होनी चाहिए ये सारी चीज़। तो बास्केटबॉल का circumference, Mayank, I am from Haridwar sir. Mayank physical education के नाम पे चढ़ा देना भाई, भोले को जल चढ़ा देना, ठीक है। जिसने भी भैया ये दिखा दिया है पिछहत्तर, यानी कि सेवेंटी फाइव बोलते हैं इंग्लिश में, तो seventy five to seventy eight centimetre C दे रहे हैं, डट जाओ। Sixty five to sixty seven basketball का, एक बार कंफर्म कर लो यार, क्या पूछ रहे circumference. I am from Khatu Shyam sir ji, बिल्कुल देखना भाई इसको, आप कमेंट बॉक्स में लिख लेना। अच्छा एक चीज और है जो पेड क्लास को बताऊंगा, कुछ चीजें जानबूझ के कंट्रोवर्शियल भी कराई जाती हैं, आप कमेंट तो करो कम से कम, गलत सही कुछ देखे तो कुछ इसको दिखाइए, देख मास्टर क्या गलत बता रहा है।
<laughs> ठीक है, ये मास्टर गलत बता रहा है। क्या हुआ भाई, सही है कि नहीं है ये बताओ, कमेंट करके बताना सर ये गलत बता दिया है आपने, ताकि आप लोग तो भाई कम से कम सही बता सकें। तो आज भी डबल वैलिडिटी लाइव है भाई उन लोगों के लिए जो अपने एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे बीपीएड फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में, एमपीएड में, या आप पीएचडी कर रहे हैं। अगर आप टीजीटी पीजीटी लेवल की तैयारी करना चाहते हैं, एक ही पैक है, that is teaching का महापैक। जिन लोगों ने ले लिया है मैं बता दूंगा भाई कैसे उनको क्लास देखनी है, दोबारा से बता दूंगा। तो सबसे पहले तो आपको गूगल खोल लेना है और अड्डा टाइप कर लेना है। जैसे ही अड्डा टाइप करोगे तो अड्डा 24/7 आ जाएगा उसमें, ठीक है। अड्डा 24/7 पहला ही लिंक खुलेगा आपके सामने और ये इस तरीके से खुल जाएगा गूगल पे। बाकी ऐप में आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा, यहाँ होम दिखेगा आपको, सबसे ऊपर दिखेगा सेलेक्ट करना है कोर्स, कोर्स ऑल कोर्सेज पे यहाँ पे आपको देखना है, that is teaching, ठीक है। टीचिंग पे चले जाना, टीचिंग पे, टीचिंग पे जाके टीचिंग का महापैक है, इसे परचेज कर लेना। डबल वैलिडिटी आ रखी है अभी, यानी कि दो साल तक मिलेगा। ऐप में ये और भी सस्ता हो जाएगा। इसको बाय कर लेते हैं इधर से, बाय नाउ पे डायरेक्ट क्लिक क्लिक कर लेते हैं, नहीं तो फ़ोन में यहाँ पे सी ऑफर का ब्लू कलर से सी ऑफर आ रहा होता है, तो इसमें टाइप कर देना वाई पाँच सौ नब्बे, वाई फाइव नाइन जीरो अप्लाई कर देना और ये और भी कम हो जाएगा, ठीक है। ये उनतीस सौ रुपये का हो जाएगा ऐप से खरीदोगे तो। बाकी इसकी क्लास कैसे देखेंगे, अभी देखो छः बजे हमारी लाइव क्लास होने वाली है, आधे घंटे बाद हमारी क्लास होगी। तो आपको सीधा सीधा जैसे ही आप ऐप खोलेंगे, ऐप कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। अब यहाँ पर परचेज दिखा रहा है, मान लो आप परचेज नहीं किया तो आपको डायरेक्ट ऐसे होम पे दिखाएगा, ऐसे दिखाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अड्डा सर्च करना ऊपर की तरफ, तो सेलेक्ट कर लेना। इसमें देखो बैंकिंग, एसएससी, तीसरे नंबर पे टीजी टीचिंग देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कर लेना। फीड आएगा, फीड, ठीक है, यहाँ पे फीड आएगा। फीड की जगह पे आपको क्या करना है, स्टडी मटेरियल पे क्लिक करना है। जैसे ही स्टडी मटेरियल पे क्लिक करेंगे वैसे ही यहाँ पे सबसे पहले नंबर पे आएगा प्रीमियम स्टडी मटेरियल। जिन्होंने खरीद रखा है वो दोबारा से टीचिंग के महापैक पे क्लिक करके और आप क्लास ले सकते हैं, जो भी क्लास आप लेना चाहे, ऑलरेडी परचेज दिखाएगा। और जिन्होंने खरीद नहीं रखा है वो टीचिंग के महापैक पे क्लिक करके दोबारा से क्लिक करके और यहाँ पर नीचे ऑफर आएगा देखने को मिलेगा, that is ये देखो सी ऑफर, ये सी ऑफर में आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे लगा देना कोड वाई फाइव नाइन जीरो, इसे अप्लाई कर देना।
ठीक है, और बाय कर लेना फिर। तो इस तरीके से आप परचेज कर सकते हैं। ऑलरेडी परचेज दिखाएगा, अगर आपने कर रखा हो दोबारा कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप सर्च कर लेना इधर, आपको क्लास कैसे दिखेंगी, तो आप बैक जाना वापस से, अब यहाँ पे सर्च कर लेना physical education. जैसे ही आप physical education सर्च करेंगे, physical education, वैसे ही आपको देखने को मिलेगा हमारे वो सारे कोर्सेज आ जाएंगे जो भी आपको चाहिए। जैसे कि सारथी बैच आपका एनवीएस पीजीटी के लिए, द्रोणाचार्य 2.0 जो अभी आपका चलेगा, तो द्रोणाचार्य 2.0 आपका चलने वाला है अभी। इसको क्लिक करके दोबारा से बाय now click करेंगे तो ये आपका ऑलरेडी परचेज है, तो इसको आप इसकी वीडियोस देख सकते हो। अभी यहाँ पे लाइव छः बजे चलेगा, इसमें द्रोणाचार्य 2.0 में हम छः बजे मिलेंगे आप सभी को, ठीक है भाई। और बाकी अरे वन ईयर का डबल वैलिडिटी में क्या कन्वर्ट करवा रहे हो। और किसी को कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर देना। डेली आया करो, लाइक कर देना वीडियो अच्छी लगी हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, until we meet, stay fit and stay healthy. जय हिंद, जय भारत, physical education जिंदाबाद। बाकी ध्यान रखो सभी अपना, और अगली क्लास में मिलेंगे सेम जगह पे, पेड क्लास में मिलते हैं अभी छः बजे।